अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Arslan Khan. आज जो मैं आपके साथ टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है cholesterol. आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए, आप लोगों ने बहुत सारे मुझे ईमेल किए और आपने कहा कि डॉक्टर साहब ये बताएं कि cholesterol कैसे इस पर कंट्रोल किया जाए, आपका क्या सजेशन है। तो ये इतने सारे मतलब कमेंट है कि मैं हर किसी को नहीं दे पा रहा था रिप्लाई इसका, तो मैंने सोचा क्यों ना इसका एक बना दूं, पूरा का पूरा मतलब एक वीडियो बना दूं जिससे आप सब लोगों को पता चल जाएगा cholesterol का कैसे कंट्रोल किया जाए, क्या क्या इसको करना पड़ेगा, और ये सारी डिटेल के लिए मैंने बना दिया। तो cholesterol कैसे बढ़ता है, उसकी क्या रीज़न होती है और इसके क्या नुकसानात होते हैं और इसको कैसे कंट्रोल किया जाता है, कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, इस वीडियो में आप मैं आपको कंप्लीट डिटेल इसके बारे में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले ये डिस्कस करते हैं कि cholesterol कैसे बढ़ता है, उसकी रीज़न क्या होती है। सबसे बड़ी रीज़न cholesterol इंक्रीज़ होने की है आपकी diet, आपका वे ऑफ लिविंग, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि आपकी बॉडी cholesterol level ज़्यादा बना रही होती है, और जब एक इंसान की बॉडी cholesterol level इंक्रीज़ कर रही होती है, cholesterol ज़्यादा बना रही होती है, और वो बंदा अपनी diet पे भी कोई ध्यान नहीं कर रहा होता और वो बंदा कुछ भी मतलब सही नहीं कर रहा होता लाइफ में, टाइम पर सो नहीं रहा होता, टाइम पर खा नहीं रहा होता, कुछ भी ठीक नहीं कर रहा होता, तो उसकी ज़िंदगी को बहुत ख़तरा है। अब आप कहेंगे कि ख़तरा क्यों है? उसकी रीज़न ये है कि जब cholesterol level हाई होता है तो आपके जिस्म के अंदर, आपके ब्लड के अंदर जो ये ब्लॉकिंग शुरू हो जाती है। जब वो ब्लॉकिंग शुरू होती है तो वेन्स जो हैं आपके हार्ट की, उनमें भी ब्लॉकिंग शुरू हो जाती है, और इससे सबसे बड़ा इफेक्ट ये पड़ता है कि आपको हार्ट अटैक आने का बहुत ख़तरा हो जाता है। तो cholesterol कोई मजाक नहीं है। अगर किसी बंदे का cholesterol level हाई हो गया है तो उस बंदे को चाहिए कि वो अपना ध्यान रखे, अपना सारा कुछ एक सिस्टम बनाए, अपना पूरा सिस्टम से diet का ध्यान रखे और एक पूरी लाइफ की पूरे पूरा सिस्टम बनाए, तो उसके बाद उसकी लाइफ एक अच्छी रह जाएगी और वो बंदा महफूज रह जाएगा दूसरी बीमारियों से। तो अब इसका सोल्यूशन क्या है? ठीक है, cholesterol level हाई हो गया, अब हो गया तो हो गया, अब इसका कुछ ना कुछ होगा तो सही सोल्यूशन। एक मिसाल मैं सुनता था कि जो अपना ये होती है, क्या कहते हैं, इलाज से ज़्यादा एहतियात ज़रूरी होती है। अब मैं कहता था कि यार इलाज से ज़्यादा एहतियात कैसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो सकती है। मैं आपको कहता हूँ कि ये जो ये दवाइयाँ होती हैं, ये ट्रीटमेंट होती है, ये जो भी होती है, ये thirty to forty percent effective होती है। बाकी आप पर डिपेंड करती है आप कैसे एहतियात करते हो, आप कैसे अपने लाइफस्टाइल को चेंज करते हो, कैसे अपनी चीज़ों को चेंज करते हो, ये चीज़ें डिपेंड करती हैं।
अब एक बंदा है, उसको cholesterol level उसका हाई हो गया, उस बंदे ने diet की सेटिंग को ठीक कर दिया, उसने वो फूड खाया जिसमें cholesterol level कम होता है या नहीं होता। बस उन्हें मैं मैं मानता हूँ कि हमारे इन एरियाज़ में लोग गोश्त को खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। आप मीट को खाना छोड़ दें अगर आपका cholesterol level हाई हो गया है तो। जो ही आपका cholesterol level हाई हुआ है तो आप कसम उठा लें कि आपने थोड़ा सा भी मीट नहीं खाना, एक थोड़ा सा बाइट भी मीट का अपने मुंह में नहीं लेके जाना। पहली चीज़ मीट छोड़ दो। दूसरी चीज़ ये है कि आप वो चीज़ें छोड़ दो जिनमें cholesterol, बस मैं कहता हूँ कि ये फ़िश भी छोड़ दो आप। बहुत सारे लोग क्या कहते हैं कि यार हमने गोश्त छोड़ दिया, बस हम अब फ़िश खाते हैं। भाई फ़िश में भी cholesterol level मतलब इंक्रीज़ करती है, इसमें भी बहुत प्रॉब्लम होती है। और दूसरा आप ये डेयरी, जैसे dairy product होते हैं लाइक बेकरी, लाइक जैसे मिल्क हो गया और इस टाइप के, इनमें cholesterol level बहुत ज़्यादा होता है, तो ये भी आप छोड़ दें, ठीक है। पहली पहली चीज़ जो है मैं आपको diet की पूरी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि आपने क्या diet सिस्टम क्या करना है। आपने सुबह नाश्ता किया है सुबह दस बजे, ठीक है, let's suppose दस बजे नाश्ता किया है और अगले दिन आप ग्यारह बजे नाश्ता कर रहे हो, उससे अगले दिन आप सात बजे नाश्ता कर रहे हो। अगर ये सीन आपने रख लिया ना तो बिलीव करें आपकी cholesterol level ज़्यादा ख़राब होगा। और ये मेरे साथ खुद के साथ भी हुआ है। मेरा 146 था, आ, ये कोई ज़्यादा नहीं है पर ये बिल्कुल नॉर्मल है टू बी ऑनेस्ट। लेकिन मेरे एज के मुताबिक, मेरे मुताबिक जो हेल्दी है cholesterol level वो 130 है। 130 पर हो तो बिल्कुल परफेक्ट है। अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मेरा जो cholesterol level है वो 130 पे आ जाए। 130 से 200 तक नॉर्मल होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती उसकी। लेकिन मैं चाहता हूँ कि परफेक्ट से परफेक्ट हो, इसलिए मैंने अब अपनी diet पूरी सब चीज़ों में चेंजिंग ला ली है। लाइक पहले मैं सोता था लेट, अब मैं टाइम पर सो जाता हूँ। पहले मैं उठता था लेट क्योंकि सोता लेट था, तो अब मैं टाइम पर उठ जाता हूँ। खाने पीने में मैंने गोश्त को कम कर दिया है। उसके बाद मैंने जिम ज्वाइन की हुई थी, मतलब जिम ज्वाइन मैंने रिसेंटली की है कुछ अर्सा पहले, तो वहाँ पे वर्कआउट मैंने ज़्यादा कर लिया है। और मैंने वो सारी की सारी आदतें जो मुझे लग रहा था कि मेरा cholesterol level इंक्रीज़ कर रही हैं, वो मैंने छोड़ दी हैं। आप वो वो बात सच है कि यार जितना इंसान की ज़िंदगी है उतना इंसान ने जीना है, उससे ज़्यादा वो नहीं जी सकता। लेकिन जितना जियो तो एक हेल्दी जियो, एक अच्छा जियो, लाइफ में एक पता चले कि ठीक है यार एक अच्छी लाइफ गुजारी है आपने। तो ये सबसे मेन पॉइंट था जो मैंने आपके साथ डिस्कशन था।
करना था। हाँ, वेजिटेबल्स आप खाओ, fruits खाओ। मैं आपको बताऊं कि इसको हम अनार का जूस कहते हैं। यार ये इतना इफ़ेक्टिव है cholesterol के मामले में, इतना इफ़ेक्टिव है। आप ये सोच रहे होंगे कि यार ये कैसे इफ़ेक्टिव है, उसकी रीज़न ये है, ये डीऑक्सीडेंट है, ठीक है। ये आपकी ये जो है cholesterol level इसको लो कर देता है। ऐसे समझ लो कि इसको थोड़ तोड़ फोड़ करता है, आपकी हार्ट की वेन्स को सही कर देता है। A lot of changes you will feel in your body. तो आप लोग इस चीज़ का सबसे बड़ा ध्यान रखें। और उसके बाद मैं आपको बताऊं, जितने भी fruits fruits हैं ना, तकरीबन सारे cholesterol के लिए बहुत अच्छे हैं। आप fruits खाना शुरू कर दें, वेजिटेबल्स खाना शुरू कर दें, आप अपना इसको छोड़ दें, क्या कहते हैं, मीट को छोड़ दें, dairy products को छोड़ दें, जैसे ये फास्ट फूड है इनको छोड़ दें, बस ये बेसिक चीज़ें आप कर लें तो आपका एक काम तो हो जाएगा। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट पर, वो है आपकी exercise. आप exercise करें, आप दिन के अंदर अपन अपना कोई और कुछ नहीं तो एक घंटा तो exercise को दे दें। यार अपनी body को, अपनी सेहत को, जो सबसे इम्पोर्टेंट, मैं जानता हूँ कि आज के दिन में सब हर कोई बहुत बिजी है, किसी के पास कोई टाइम भी नहीं है, हर कोई ये करना चाहता है, वो करना चाहता है, कोई टाइम नहीं है उनके पास। एटलीस्ट आप exercise शुरू कर दें, exercise करेंगे इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। दूसरी चीज़ ये क्लियर हो गई। अब तीसरी चीज़ है ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट शुरू करें। अगर आपका हाई है cholesterol level, treatment पूरी एक प्रॉपर करें। ये नहीं है कि आज मैंने दवाई खाई तो कल नहीं खाऊंगा, कल खाई तो परसों नहीं खाऊंगा, नहीं। आप ट्रीटमेंट अपनी एक प्रॉपर वे में शुरू करें, उसको पूरी ट्रीटमेंट को टाइम दें और बाकी अपने लाइफस्टाइल को चेंज करें। लाइक टाइम पर सो जाएं, टाइम पर उठें, हर चीज़ एक टाइम पर करें, कोई भी मतलब अपना ये चीज़ें ना करें। I hope so कि आपको समझ लग गई होगी कि cholesterol को, मैं कहता हूँ ये चीज़ें आप सिर्फ दस दिन, सिर्फ दस दिन कर लेना, आपका cholesterol level सही हो जाएगा। बहुत सारे लोग होते हैं वो क्या कहते हैं, यार मैं दवाई भी खा रहा हूँ एक महीने से, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, इतने पैसे आप उड़ा रहे हो अपने उधर हॉस्पिटल में, डॉक्टर्स के पास, फिर भी आपका cholesterol level control में नहीं आ रहा। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि आप लाइफस्टाइल चेंज नहीं कर रहे हो, diet को चेंज नहीं कर रहे हो, तो यार ट्रीटमेंट से क्या होना है? कुछ भी नहीं होना। सबसे बेसिक चीज़ है अपना ध्यान रखें और ये इन चीज़ों का ख्याल रखें। जिस दिन आपने इन दिनों इन चीज़ों का ख्याल रख लिया ना, उस दिन आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, उस दिन आपका ये मसला सॉल्व हो जाएगा। यार मेरी फैमिली के अंदर मैं कहता हूँ ऑलमोस्ट हर बंदे की प्रॉब्लम cholesterol पे खड़ी हुई है, हर बंदे का। अब मैं आपको क्या बताऊँ कि मेरे कज़न, मेरे से छोटे जो कज़न्स हैं उनका भी cholesterol level high हुआ पड़ा होता है। अब मेरे से जो मेरे दूसरे कज़न्स हैं मेरे अपने पापा का भी ए, मतलब cholesterol प्रॉब्लम हुई थी, वो फिर ठीक हो गए। काफ़ी मतलब वो एक जीनियस टाइप बंदे हैं, काफ़ी मतलब अपना हेल्थ का ध्यान रखते हैं, हर चीज़ उन्होंने चेंज की और वो बिल्कुल ठीक हो गए। तो मेरा भी आप सब भाइयों से यही सजेशन होगी कि काइंडली काइंडली अपनी सेहत का सबसे पहले ध्यान रखें, उसके बाद जो है वो करें और ये दूसरी फजूल एक्टिविटीज़ छोड़ दें, सब कुछ फजूल टाइम वेस्टिंग चीज़ें छोड़ दें और अपनी diet, अपना लाइफस्टाइल, अपनी ट्रीटमेंट, अपनी इन चीज़ों का बहुत अच्छे से ध्यान रखें और आप बिल्कुल अच्छा फील करेंगे और आपकी पूरे को पूरी हर चीज़। I hope so कि ये पूरी वीडियो के देखने के बाद आपको कुछ ना कुछ समझ ज़रूर आई होगी, आपका लाइफस्टाइल कुछ ना कुछ चेंज हुआ होगा और कुछ ना कुछ इफ़ेक्ट ज़रूर हुआ होगा इस बात पर। और काइंडली आप अपना ध्यान रखें और जो जो मैंने बातें की हैं इन पर सिर्फ दस दिन ध्यान रख लें, सिर्फ दस दिन। आप फिर जाके cholesterol का चेक करवाएं, आपका cholesterol level कम होगा। Thank you so much for watching my video, for your love. If you like my video, if then please subscribe my channel, like my video and share it to your those friends who have problem of cholesterol. Okay, bye bye, Allah Hafiz.